कलांचो थाइसी फ्लोरा ये इसका बोटैनिकल नीम है जनरली हम इस प्लांट को कौटली डाउन सक्टिलन के नाम से जानते हैं इसकी पत्तियों का आकार जो बीज के अंदर से कौटली डाउन्स निकल के आते हैं ऐसे इसकी पत्तियों की शेप होती है इसके लिए कौटली डा प्लांट नाम पड़ा है अगर यह प्लांट आप सनलाइट में रखते हो तो इसकी जो पत्तियों की बॉर्डर है यहां पर देखिए पत्तियों की जो बॉर्डर होती है उसमें रेड कलर आना स्टार्ट हो जाता है और इसकी सुन्दरता और भी बढ़ती है अगर आपने एक पारिस प्लांट को अपने गार्डन में एड गिया तो सालों साल इसकी खुपसूरती अपके गार्डन में रही कि मरी अगर वीडियो अच्छा लगा सुसक्रीब करना ना भूले